आज खरकोन जिले में नाक पंचे मी कपर्व बड़े धुमधाम के साथ मनाया गया। मुई टांडा बरू में अनंत नाक मंदीर और वासु की नाक मंदीर वाजार चोग में सोमार को नाक पंचे मी कपर्व बड़े ही धुमधाम और हरसोलास के साथ मनाया गया है। सुबह से ही मंदिरों में शृध्धलू का ताता लगा हुआ रहा मंदिर में शृध्धलू द्वारा नाग दियुता का दूद से अभिशेक और प्रसाथ चड़ा कर मन्नेते मांग रहे थे वहीं वासू की नागमंदीर एवं अनन्द नागमंदीर से विशाल साहि सवारी ग्राम के विविन मारगों से निकाली गई जिसमें स्टेक्रों की तादाद में भक्ते जन शामिल होकर बाजार चोक से साहि सवारी के साथ निकले भक्तो द्वारा शुद्धालों के लिए जगा जगा चाय और नास्ते के स्टावल लगाए गए वहीं शुद्धालों द्वारा मंदिरों में हलवा और नुक्ती की प्रशादी वित्रित की गई सावन माहा की शुक्रपक्ष की पज़िमी दिथी को मनाये जाने वाले इस पर्व के सब्बन में कई पोराणी कथाएं भी प्रचली थे ऐसा माना जाता है कि ये पर्व भगवान शुद्ध के गले की शुभा कहे जाने वाले नाक देउता की पुजा का है नाक पुजा भगवान विश्णू और प्रभु शिव से जुड़ी पोराणी कथाओं पर आधारी थे लेकिन इसे मनाने का मुल्क प्रयोजन सर्पो से रक्षा की कामना का नमाना जाता है वही साही सवारी में पूलीस प्रसासन द्वारा सक्रियता से अपनी ड्यूटी कर आईजन को सफल बनाया बरूर से रामेशुर कुम्रवत के लिपोग हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले